सही बच्चों को नमस्कार। बात हो रही है Cengage Algebra की, बात हो रही है क्लास 11 RD Sharma की, बात हो रही है set theory and real number system की, जिसमें एल्जेब्रा के कुछ सेट थ्योरी में कुछ लॉज हैं। उन लॉज में एक नियम है De-Morgan's लॉ। देखिए, वैसे तो De-Morgan के दो नियम जनरली यूज, यूज टू होते हैं, आप जानते हैं, होते चार लॉज हैं। हम एक एक लॉ को एक एक वीडियो में बताएंगे। पहला इनका लॉ है ये है, मतलब पहला का मतलब नंबरिंग ना याद करिएगा कि पहला मतलब यही पहला होता है, जैसे लॉ ऑफ इनर्शिया होता है या, या न्यूटन्स लॉ ऑफ मोशन है, तो फर्स्ट लॉ एक फिक्स लॉ है, वो फर्स्ट लॉ है, उसका नंबरिंग उस स्टैंडर्ड नंबरिंग है, यहाँ स्टैंडर्ड नंबरिंग नहीं है। उन्होंने कहा कि अगर ए और बी दो सेट हैं तो A union B complement is equal to A complement intersection B complement. अब इसका कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए, ठीक है। अब इसको प्रूफ कैसे करेंगे, ज़रा समझने की कोशिश करो। प्रूफ करने का तरीका, हम एक एलिमेंट इसको बिलोंग करवाएंगे और अपने आप अपने तर्कों के द्वारा इसको बिलोंग करवा देंगे, अपने आप प्रूफ हो जाएगा। इसके पहले हमने एक वीडियो अपलोड किया है logical notation, logical representation of set operations, उन्हें जरूर देख लीजिएगा, ठीक है। अब हमने कहा देखो भैया, एक एलिमेंट x है जो बिलोंग कर रहा है ए यूनियन बी कॉम्प्लीमेंट, ठीक। एक एक स्टेप पकड़ते चले जाओगे, प्रूफ हंड्रेड परसेंट समझ में आना ही आना है, केवल आप दिमाग खोल के कॉपी खोल बैठिएगा। देखिए, आप जानते हैं एक होता है यूनिवर्सल सेट, जैसे वन टू टेन यूनिवर्सल है, एक ए एलिमेंट है, मान लिया कुछ एलिमेंट ले लिया one three five seven nine, और एक ए डैश हो गया जो यू के वो एलिमेंट जो ए में ना हो, ठीक। तो अगर कोई एलिमेंट ए डैश में है तो ए में नहीं होगा, पक्की बात है, पक्की बात है ना। यानी कि अगर ए एक्स एक्स जो है वो ए यूनियन बी कॉम्प्लीमेंट को बिलोंग कर रहा है तो आप पक्की बात कह सकते हैं कि X will not belong to A union B. सही कहा मैंने, एक एक स्टेप पकड़ते जाइए। अच्छा, आप जानते हैं अगर कोई एलिमेंट यूनियन में नहीं है तो दोनों में नहीं होगा, पक्की बात है, क्योंकि यूनियन में अगर है तो कहीं ना कहीं ए बी में होना चाहिए, और यूनियन में नहीं है तो पक्की बात है कि ना तो ए में होगा ना तो बी में होगा, यानी कि x does not belongs to A and x does not belongs to B। सही कहा मैंने। अच्छा, हमने बताया ना अगर यूनियन में हमने क्या कहा, जहां पर पक्की बात हो जाए कि ऐसा होना है या नहीं होना है तो एंड लगेगा। अगर कोई एलिमेंट यूनियन में नहीं है तो पक्की बात है ना तो ए में होगा ना तो बी में होगा, पक्की बात है ना, तो एंड लगा दिया। अच्छा, अब केवल इसकी बात करते हैं, अगर कोई एलिमेंट ए में नहीं है तो सिंपल सी बात है उसके कॉम्प्लीमेंट में होगा, यानी इसको लिख सकते हैं x belongs to A complement, and पहले से लगा हुआ है, और x belongs to B complement, ठीक। अगर x A कॉम्प्लीमेंट में है एंड B कॉम्प्लीमेंट में है तो इन दोनों के इंटरसेक्शन में होगा, पक्की बात है, यानी कि x belongs to A intersection A dash intersection B dash. अब देखो ध्यान से, आपने x को इसे बिलोंग करवाया था और अपने आप इसको बिलोंग कर गया, हमने नहीं किया, अपने आप हुआ है। तो क्या मैं कह सकता हूं कि दोनों इक्वल है? नहीं, नहीं कह सकता। देखो ध्यान से, क्यों नहीं कह सकता? देखो, अगर मैं एक सेट ए लेता हूं वन टू, एक सेट बी लेता हूं वन टू थ्री, और आप कहते हो x belongs to A implies x belongs to B, तो क्या ए और बी इक्वल हैं? नहीं है। क्या हमारी बात गलत है? नहीं है। जो ए का एलिमेंट है वो बी में है, लेकिन ए बी के बराबर नहीं है, ए बी का सबसेट है। तो हम कहेंगे कि यहां पर x इसको बिलोंग करता है, इसको भी कर रहा है, तो आप कहेंगे A union B complement is the subset of A complement intersection B complement. ये इक्वेशन नंबर वन हो गया, ठीक है भाई। इसको बिलोंग कर रहा है और इसको बिलोंग कर रहा है, अब उल्टा प्रूव करो, एक एलिमेंट इसको बिलोंग करवाओ, इसको भी बिलोंग करवा दो, तब दोनों इक्वल होंगे। जो एलिमेंट इसके हैं वो इसके हैं, जो इसके हैं वो इसके हैं, तो इक्वल आएगा, ठीक है। अब अगला जो प्रूफ कर रहे हैं, क्योंकि हमारे पास जगह कम है, हम उसको रब करेंगे। आप देखोगे बिल्कुल उल्टा प्रूफ होगा। ये पहले ये स्टेप लिखा जाएगा, फिर ये आएगा, फिर ये आएगा, फिर ये आएगा, फिर ये आएगा, ठीक, उल्टा होगा। और अगर आप यहां पर डबल इंप्लाइज लगा दो तो ये इक्वल प्रूफ हो जाएगा। दो तरीके आपके हैं, अभी हम उल्टा प्रूफ कराएंगे, सब में नहीं प्रूफ कराएंगे, एक में प्रूफ कराएंगे, ठीक है। उल्टा प्रूफ करेंगे हम, इस एक्स इसको बिलोंग करवाएंगे और बाद में इसको बिलोंग कर देंगे, तो ये इसका सबसेट हो जाएगा, ठीक है। फिर आप कहेंगे ए बी का सबसेट है और बी ए बी का सबसेट है, मतलब ए के सभी एलिमेंट बी में है। फिर करेंगे बी ए का सबसेट है, बी के सभी एलिमेंट ए में है, तो ए के सभी एलिमेंट बी में है और बी के सभी एलिमेंट ए में है, तो इसका मतलब क्या हुआ, ए और बी आपस में बराबर होगा, ठीक कह रहा हूं मैं, ठीक है। तो इसको उल्टा प्रूफ करने जा रहा हूं, डबल इंप्लाइज लगा करके इक्वल कर सकते हो। ध्यान से देखोगे बिल्कुल उल्टा आ जाएगा, ठीक है। हम नहीं अपने आप इसको देख के नहीं लिख रहे हैं, हमने रब कर दिया, ठीक है। अब आप x मानो चाहे y मानो, x का मतलब एनी एलिमेंट। अगेन अब हम उल्टा प्रूफ करने जा रहे हैं। Let x belongs to A dash intersection B dash. अपने प्रूफ को देखोगे, लास्ट स्टेप जो लिखा था वो ये वाला है, उसके बाद बाद अपने आप आ जाएगा। देखो ध्यान से, अगर x a डैश को भी कर रहा है और इंटरसेक्शन b डैश को कर रहा है, इसका मतलब दोनों में होगा, यानी आप कहोगे implies x belongs to A dash and x belongs to B dash, सही मैं कह रहा हूं।
ठीक है। अच्छा, अगर x A डैश में है तो क्या मैं कह सकता हूं कि x A में नहीं होगा? क्योंकि किसी के कॉम्प्लीमेंट सेट में अगर A है तो उस वाले सेट में नहीं होगा, ये पक्की बात है। एंड पहले से लगा हुआ है और x does not belongs to B, सही कह रहा हूं। अब आपको लॉजिकल नोटेशन में हमने बताया है कि अगर x A में नहीं होगा एंड B में भी नहीं होगा तो दोनों के यूनियन में नहीं होगा, x does not belong to A union B नहीं होगा। लॉजिकल नोटेशन में जाइएगा, वहां हमने प्रूफ बताया है। अगर यूनियन में नहीं है तो इसका मतलब इसके कॉम्प्लीमेंट भी होगा, सही मैं कह रहा हूं। अब देखो ध्यान से, आपने x इसको बिलोंग करवाया था और इसको बिलोंग प्रूव कर दिया, तो मैं कह सकता हूं so A intersection A dash intersection B dash is the subset of A union B dash, question number two. अब आपने क्या प्रूव कर दिया, ये इसका सबसेट है, ये इसका सबसेट है, यानी इसके सभी एलिमेंट इसमें है, इसके सभी एलिमेंट इसमें है। तो आप लिखेंगे बाई क्वेश्चन वन एंड टू, लिखेंगे A union B dash is equal to A dash intersection B dash, hence proved. समझ में आई बात नहीं आई? अगर इस इंप्लाइज को इंप्लाइज एंड इंप्लाइज बाई कहने का मतलब ये हुआ कि अगर ये ऐसे लगा दिया तो अगर ये ये है तो ये ये है, इसका मतलब इससे ये आएगा तो इससे ये आएगा, तो मतलब दोनों उल्टा प्रूफ अपने आप होता जाए होता जाता है। तो आप डायरेक्ट भी कर सकते हैं, अगले प्रूफ में हम डायरेक्ट करेंगे, ठीक है। यहाँ पर इंप्लाइज एंड इंप्लाइज बाई का साइन लगा देंगे, लेकिन अगर आप डबल करना चाहते हैं तो बिल्कुल डिटो उल्टा प्रूफ कर दो, अपने आप प्रूफ हो जाएगा, उल्टा वो आएगा ही आएगा, ठीक है। लेकिन अपने आप करिएगा, मान लिया सीधे में कोई गलती कर गए तो उल्टे में गलती सुधर जाएगी ना, ठीक है। तो ये आपका एक लॉ हो गया De-Morgan का। Next law in the next video. नमस्कार।